अगर आप बिहार से हैं और आपके पास राशन कार्ड भी है तो यह शानदार खबर आपके लिए है। बिहार के सभी राशन कार्डधारी परिवारों का प्रतिवर्ष पाँच लाख तक का मुफ़्त इलाज होगा। फ़िलहाल राज्य के साढ़े पाँच करोड़ लोगों को इसका लाभ मिल रहा था। अब बिहार सरकार अपनी राशि से इसका लाभ चार करोड़ लोगों को और देने जा रही है। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने विधानसभा में गुरुवार को इसकी घोषणा की थी। उन्होंने कहा था कि राज्य के लोगों को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने यह एक और बहुत बड़ा तोहफा दिया है। मंत्री ने कहा कि आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के अंतर्गत राज्य के लोगों को मिलने वाली स्वास्थ्य सुविधाएँ अब राज्य के नए पचासी लाख परिवारों को मिलेगी। उन्हें यह सुविधा राज्य सरकार अपने खर्च से उपलब्ध कराएगी। अप्रैल में शुरू हो रहे वित्तीय वर्ष 2022-23 से यह सुविधा मिलने लगेगी। स्वास्थ्य विभाग के 2022-23 के आय व्यय पर विधानसभा में हुए वाद विवाद के बाद स्वास्थ्य मंत्री अपनी बात रख रहे थे। उन्होंने कहा कि राज्य के एक करोड़ नौ लाख परिवार के सदस्यों को आयुष्मान योजना के अंतर्गत प्रति वर्ष पाँच लाख तक की चिकित्सा सुविधा मुफ़्त में उपलब्ध कराई जाती है। इन लाभार्थियों की सूची में राज्य के पचासी लाख राशन कार्डधारी परिवार बाहर थे, जिन्हें आयुष्मान योजना की तर्ज पर ही चिकित्सा सुविधा राज्य सरकार उपलब्ध कराएगी। मंत्री ने कहा कि वर्ष 2020 और 2021 में कोविड महामारी ने विश्व, देश और बिहार के समक्ष गंभीर चुनौतियाँ रखी, लेकिन देश के साथ साथ बिहार ने भी इन चुनौतियों को अवसर में बदलने का कार्य किया है। 2020 विधानसभा का चुनाव, ईद, दशहरा, होली और छठ महापर्व आदि को सफलतापूर्वक संपन्न कराया गया और आज बिहार मॉडल की चर्चा पूरे देश में की जा रही है। उन्होंने कहा कि बिहार में प्रतिदिन चार सौ अठासी मीट्रिक टन ऑक्सीजन उत्पादन की क्षमता विकसित हो गई है। कोविड के दौरान एक दिन में सबसे अधिक 230 मीट्रिक टन ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ी थी। राज्य में 122 जगहों पर यह सुविधा बहाल कर दी गई है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के अंतर्गत कोरोना ड्यूटी के दौरान मृत्यु की स्थिति में स्वास्थ्य कर्मियों को और उनके आश्रितों को 50 लाख देने का प्रावधान है। इसके तहत बिहार के 101 स्वास्थ्य कर्मियों के आश्रितों को 50-50 लाख बीमा राशि का भुगतान किया गया है। मंत्री के भाषण पर असंतोष ज़ाहिर करते हुए विपक्षी सदस्यों ने वॉकआउट किया। स्वास्थ्य मंत्री ने घोषणा की कि मुंगेर और मोतिहारी में भी नए मेडिकल कॉलेज अस्पताल की स्थापना की जाएगी। डेढ़ सौ एमबीबीएस नामांकन क्षमता के होंगे। इसके पहले 11 नए मेडिकल कॉलेज की स्थापना प्रक्रियाधीन है। विभाग के वर्ष 2022-23 के लिए सोलह करोड़ के बजट की स्वीकृति दी गई है।
आपको बता दें कि मंत्री ने यह भी कहा है कि राज्य के शहरी क्षेत्रों में 20 मिनट और गाँवों में 35 मिनट में मरीजों तक एंबुलेंस पहुंचेगी। यह व्यवस्था अगले तीन माह के अंदर शुरू कर दी जाएगी। इसके लिए 1000 एंबुलेंस की खरीद की प्रक्रिया जारी है। वर्ष 2020-25 के अंतर्गत आत्मनिर्भर बिहार के साथ निश्चय टू के अंतर्गत गांव-गांव तक लोगों के लिए बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएँ उपलब्ध कराने के लिए राज्य सरकार संकल्पित है।